स्वागत है आप सभी का अपने चैनल टी टेन स्टडी पर। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रकाश के परावर्तन के पार्ट सेवन के बारे में। ये लास्ट पार्ट होगा और हम लोग इससे पहले छः पार्ट कर चुके हैं जिसमें प्रकाश के परावर्तन से रिलेटेड जितने भी टॉपिक थे सबको डिस्कस कर लिया है। तो सात पार्ट में मैंने टोटल को कवर किया है। पाँच से सात मिनट का सभी वीडियोज़ हैं। टोटल को मर्ज कीजिएगा तो मुश्किल से एक घंटा भी नहीं पड़ेगा, तो आप उसको देख लीजिए ताकि सारा पॉइंट्स आपको क्लियर हो। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। देखिए, उत्तल दर्पण से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चंस लगभग नहीं पूछे जाते हैं, इसीलिए मैंने शॉर्ट में बस लिख दिया है, आप इसको देख लीजिएगा। ठीक है, क्या है, जब वस्तु ध्रुव पर स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है? ध्रुव पर ही बनता है। कहाँ बनेगा? ध्रुव पर ही बनेगा। और चूंकि ध्रुव पर बनेगा तो सीधा और वस्तु के बराबर बनेगा, जैसा कि उसमें भी बन रहा था आपका अवतल दर्पण में। नेक्स्ट है कि जब वस्तु ध्रुव तथा अनंत के बीच स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? दर्पण के पीछे ध्रुव तथा फोकस के बीच बनेगा। कैसा बनेगा? आभासी, सीधा और छोटा। जब वस्तु अनंत पर स्थित हो तब उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? फोकस पर, आभासी, सीधा और बहुत छोटा बनेगा। ठीक है, तो ये पॉइंट्स हैं, याद रखिएगा। अब ये इंपॉर्टेंट है कि उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों के साइड मिरर के रूप में किया जाता है। क्यों किया जाता है? इसलिए किया जाता है क्योंकि इसका दृष्टि क्षेत्र जो होता है वह काफ़ी बड़ा होता है, जिसके कारण यह किसी भी वस्तु का हमेशा सीधा और छोटा प्रतिबिंब बनाता है। ठीक है, इसीलिए इसका प्रयोग वाहनों के साइड मिरर के रूप में किया जाता है। यह एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछा गया है कि वाहनों के साइड मिरर के रूप में किस दर्पण का यूज़ किया जाता है, तो याद रखिएगा उत्तल दर्पण का। ठीक है, क्यों किया जाता है वो कारण मैंने बता दिया। नेक्स्ट है चिन्ह परिपाटी। देखिए, आप लोगों ने मैथमेटिक्स पढ़ा होगा तो उसमें साइन कन्वेंशन पढ़ा होगा। उसमें क्या था कि किसी भी वस्तुओं का जो डिस्टेंस होता है वो ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या करते थे, चिन्ह परिपाटी का यूज़ करते थे कि कितना पॉजिटिव जा रहा है, है कि नहीं। देखिए, चिन्ह परिपाटी क्या है कि दर्पण से किसी वस्तु के प्रतिबिंब का स्थान और प्रकृति के निर्धारण के लिए विशेष नियमों का पालन किया जाता है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, चिन्ह परिपाटी कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये आपका एक चतुर्थांश है और चतुर्थांश में दो अक्ष होते हैं, आपको पता होगा, ये एक्स डैश, ये एक्स अक्ष, ठीक है, ऊपर वाला वाई अक्ष और नीचे वाला वाई डैश होता है। ठीक है, अब ये जो पॉइंट है इसको हम लोग ओरिजिन बोलते हैं, यानी मूल बिंदु। तो मूल बिंदु से दाएं जब भी हम लोग जाते हैं, ठीक है, चाहे जितना भी डिस्टेंस जाएं, तो वो हमारा वैल्यू क्या जाता है, पॉजिटिव जाता है। ऊपर जाएं फिर भी पॉजिटिव जाएगा, लेकिन जब बाएं जाएंगे, ठीक है, तो वह क्या होता चला जाएगा, नेगेटिव होता चला जाएगा, और नीचे भी जाएंगे तो नेगेटिव होता चला जाएगा। तो देखिए, इस वाले अक्ष को हम लोग बोलते हैं प्रथम, इसको सेकंड, इसको थर्ड और इसको फोर्थ बोलते हैं। तो क्वेश्चन क्या एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि ये जो आपका क्वाड्रेंट है, ठीक है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट का वैल्यू क्या होता है, ये मैथमेटिक्स में भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा ये आपका एक्स अक्ष है, ठीक है, और वैल्यू हमेशा सबसे पहले किसका लिया जाता है, एक्स अक्ष का ही वैल्यू लिया जाता है, ठीक है। तो एक्स अक्ष ये प्रथम क्वाड्रेंट का ये हो गया, ये साइड वाला, ठीक है, ये हो गया फर्स्ट क्वाड्रेंट का, ठीक है। तो इसमें एक्स का क्या है, पॉजिटिव वैल्यू, और वाई का भी क्या है, पॉजिटिव वैल्यू। तो पॉजिटिव पॉजिटिव यानी कि प्रथम अक्ष, प्रथम चतुर्थांश जो होता है इसका वैल्यू हमेशा पॉजिटिव में जाता है, यानी कि प्लस प्लस का। सेकंड वाले में चलिए, पहले ये लेंगे उसके बाद ये लेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस एक्स और ये प्लस वाई, ठीक है, यानी कि माइनस और प्लस। इसमें आते हैं फोर्थ वाले में आते हैं, और सॉरी थर्ड वाले में आते हैं, तो क्या होगा, इसको और इसको लेना होगा, ठीक है। तो एक्स क्या है इसमें, नेगेटिव, और वाई क्या है इसमें, पॉजिटिव है, सॉरी वाई भी क्या है, नेगेटिव है, नीचे आएगा तो नेगेटिव ही जाएगा, तो नेगेटिव नेगेटिव हो जाएगा। अब चलते हैं फोर्थ वाले में, तो फोर्थ वाले में ये आएगा, एक्स ये क्या है, पॉजिटिव, और वाई क्या है, नेगेटिव, तो ये लिया जाता है। तो याद रखिएगा पहला जो चतुर्थांश होता है उसका वैल्यू प्लस प्लस, सेकंड का माइनस प्लस, थर्ड का माइनस माइनस और फोर्थ का प्लस माइनस, ये याद रखिएगा। अब, अब क्या पूछेगा चिन्ह परिपाटी में, जैसे कि ये मूल बिंदु है तो मूल बिंदु से दाएं जाने पर क्या होता है, मान पॉजिटिव होता है, याद रखिएगा। ऊपर जाएगा फिर भी पॉजिटिव, अगर बाएं जाता है तो नेगेटिव और नीचे जाता है तो नेगेटिव। तो यही है पॉजिटिव और नेगेटिव जो चिन्ह होता है, इसी के पोजीशन का निर्धारण करने के लिए जिसका, जिस नियम का पालन किया जाता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, चिन्ह परिपाटी बोलते हैं। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पर लिखा है, दर्पण से किसी वस्तु के प्रतिबिंब का स्थान और प्रकृति के निर्धारण के लिए एक विशेष नियम का पालन किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, चिन्ह परिपाटी कहते हैं। ओके, अब देखिए मैंने क्या कहा था, सभी दूरियां कहाँ से मापी जाती हैं, मूल बिंदु से। तो दर्पण में मूल बिंदु क्या हो जाएगा, उसका ध्रुव हो जाएगा। ओके, आपतित प्रकाश की दिशा, मान लीजिए कि ये आपका दर्पण है, सपोज कीजिए ये आपका दर्पण है, तो प्रकाश किधर से आपतित होगी, इधर से, यानी कि किस दिशा में जा रहा है, इस दिशा में जा रहा है, यानी कि ध्रुव की दिशा में जा रहा है। किसकी दिशा में, ध्रुव की दिशा में, यानी कि ये प्रकाश किरण आपतित होगी तो ये इधर जा रही है, यानी कि इधर जा रही है, तो इधर जो भी लाइट जाएगी वह क्या जाएगी, प्लस में जाएगी, और इधर जो भी लाइट आएगी वो नेगेटिव में जाएगी। तो वही चीज़ कहा गया है कि आपतित प्रकाश की दिशा मापी गई दूरियां धनात्मक तथा आपतित प्रकाश के विपरीत दिशा में मापी गई दूरियां ऋणात्मक होती है, और दर्पण के अक्ष के ऊपर मापी गई दूरियां धनात्मक और नीचे मापी गई दूरियां ऋणात्मक होती हैं, जो कि मैंने अभी जस्ट बताया था। अब देखिए ये पॉइंट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या तथा फोकस दूरी क्या होती है, ऋणात्मक होती है, लेकिन उत्तल दर्पण की क्या हो जाएगी, धनात्मक हो जाएगी।
अब ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आवर्धन एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है, मैग्निफिकेशन। तो आवर्धन क्या होता है? वस्तु की ऊंचाई, सॉरी प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को क्या बोलते हैं? आवर्धन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आवर्धन। जैसे कि मान लीजिए कि आवर्धन को कहें तो किससे इंडिकेट किया जाता है? एम से इंडिकेट किया जाता है। मान लीजिए कि वस्तु की ऊंचाई एच और प्रतिबिंब की ऊंचाई एच डैश है, तो इसका क्या हो जाएगा? एच डैश अपॉन एच, क्योंकि प्रतिबिंब की ऊंचाई प्रतिबिंब की ऊंचाई अपॉन वस्तु की ऊंचाई, वही चीज़ मैंने यहाँ पर लिखा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? M is equal to H dash upon H हो जाएगा। तो ये वैल्यू भी एग्जाम में कभी-कभी पूछ देता है, तो याद रखिएगा इस वैल्यू को भी। अब देखिए, यदि द-, अ, प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा बन रहा हो तो आवर्धन का मान क्या होगा? ऋणात्मक होगा, ठीक है। और यदि प्रतिबिंब धनात्मक बन रहा हो तो आवर्धन क्या हो जाएगा? धनात्मक होगा। सॉरी, यहाँ पर चलिए, प्रतिबिंब जो है, यदि प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा बन रहा हो, यदि प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा बन रहा हो तो आवर्धन का मान क्या हो जाएगा? ऋणात्मक हो जाएगा। और यदि प्रतिबिंब, देखिए यहाँ पर धनात्मक नहीं, काल्पनिक कर लीजिएगा, क्या कर लेना है? काल्पनिक। यदि काल्पनिक बन रहा हो तो आवर्धन का वैल्यू क्या हो जाएगा? धनात्मक हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए उसके बाद आपसे पूछता है मिरर फार्मूला। क्या होता है mirror formula? One by F is equal to one by U plus one by V. मैंने इसका डेरिवेशन इसमें दे दिया है, ये आपको नोट्स में मिल जाएगा। नोट्स लेना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट है गोलीय दर्पण की फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या के बीच क्या संबंध होता है? तो मैंने बताया था गोलीय दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या के बीच क्या संबंध होता है, F is equal to R by two. तो इसका भी मैंने डेरिवेशन यहाँ पर कर दिया है, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है सारा पॉइंट्स। तो इस सात, अ, पार्ट में आपका total video reflection of light का कंप्लीट होता है।